और यूटिब चैनल श्री प्रसांट तैस्ट्टोलाजी में वने राहु देव का परिवर्तन होने जा रहा है और आपरैल को रहुदेव का परिवर्तन होगा तो उसका बहुत बड़ा असर पड़ेगा ये हमने जो किये तो हजार इकिस में वीडियो बनाया था सारी रासियों का साल भरवाला, उसमें हमने बताया था बार बार इस बात को, वीडियो आप लोग देखियेगा, तो उसमें आप लोगों को बात जादा समझ में आएगी, फिर भी, ये राहू का जो राह अपरैल कोर्प रासी परिवर्तन हो रहा है, उसमें आपकी रासी पे क पढ़ेगा तो आए हम लोग इसको जान लेते हैं कि आपके उपर इसका क्या असर पढ़ने वाला है इस राशी परिवर्टन का भाकि यहाँ पर आपको एक बात बता जेना और उसके पहले आवस्ट जगा है कि जो राहू का परिवर्टन है अकेले वही आपकी जीवन में आपको गाइड नहीं करता है आपके कणृणी में महा दसा क्या चल रही कि और भी जो दसाएंय हैं वो कैसे चल रहे हैं गोजर में आपकि कुंडली की क्या इस्थिति है उसी के साथ बाकी सारे कि गोजर में किस तरिक asapter मूवमेंट कर रहे हैं क्योंकि एभी विदलने वाला है गुरू बदलने मालणा तो बहुत सारी चीजों को लेक के देखा जाता है तो यहां पर मित्रों आप लोग सीधा-सीधा किवल यह मत समझ लिजेगा कि राहू की वज़ा से ही सारा मेरी जीवन में अपचेंज होने वाला है या राहू की वज़ा से ही सब कुछ बदलने वाला है अच्छा बूरा जो भी आप की होने चलिए तो हम लोग यहाँ पे शुरू करते हैं सबसे पहले मेश रास्य वाले उन्हों के लिए 알아भी तक जो राभूते उनके जो रासी है उससे दूसरे अस्थान में थे तो इससे क्या हो रहा था कि उन लोगों का जो पैसे का मामला था कि वो बड़ा उथल पुथल वाला था कि कभी इंदम से मिल जा रहा है कभी नहीं मिल रहा है बड़े उसके लिए पैसे के लिए सोच विचार करनी पड़ती थी करनी पढ़ती थी अभी भी करनी पढ़ रही है बारा तारिक से बदलेगा रहूं तो बहुत सारे उनको करनी पढ़ती थी पैसे के लिए यह सारी जो चीजें तो बहुते हैं पिछले डेर साथ से रहू की वजह से आपके जीवन में आ रहे थे इसी के साथ मित्रों घर परिवार में और इसी के साथ साथ आपको नहीं तो अपको थोड़ा सा एक जो भी आप जिसए हो नहीं होगा मतलब कभी-कभी बड़ी जुचलाट जिसको कहते हैं बड़ी अपने आप से गुसा होना इस तरह की जो चीजे हैं या अपने आप में विश्वास खतम हो जाना ये सारी जो चीजे हैं आपको हो रही थी इसी के साथ साज मित्रों आपको इस दोरान जब राहू की ये इस्तित थी तो बहुत ज्यादा इधर भागड़ों का भी मामला बनता था कि उसके लिए भी कहीं आना जाना या घर में भी अगर जा रहा है तो कुछ आपको सकून सांती वाली जो चीजें थी वो नहीं उपा रही थी तो ये सारी जो चीजें हो रही थी हम आपको पिछले साल का भ कि आपकी राशी कांसी है फिर भी तो अभी क्या है कि राहू देव अब आपके लगन में आ रहे हैं तो जब राहू देव मेस राशी वालों के लगन में आ जाएंगे तो उससे क्या होगा कि अब आपको जो पैसे के लिए जो दिक्कत थी जो पैसे के लिए आपके सोच वि मेस रासी में जब राहु देव आ जाते हैं तो मंगल जो होता है उग्रप्रकित का उग्रा होता है तो इसलिए क्या है कि अब राहु आ जाएंगे जब मेस रासी में तो हमने पुराने वीडियो में बताया है सम्द तो उससे क्या होगा कि जो मेस रासी वाले हैं वह बहुत ज जादा उनको जल्दी बाजी हर चीज के लगे कि बहुत जादा उनको कंफ्यूजन आप कहेंगे कि कंफ्यूजन हो जाएगा लेकिन नहीं बहुत जादा वो कैल्कुलेशन में चले जाएंगे उधेड़बुन करेंगे क्या करें क्या ना करें कैरियर को लेके जीवन को लेके को लेके संपत्ती को लेके सारी चीजों में इसी दौरान एक थोड़ा सा जिसको कह सकते हैं कि एक यह कन्फ्यूजन वाली इस्तिती और इसी के साथ एक अपने आप के बारे में जरूरत से ज्यादा सोच विचार करना कि क्या होगा मेरा कैसे होगा और यहां पर एक बात आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ लेनी चाहिए जो मेसराशी के लोग हैं यह जो आया हुआ है मेसराशी में रहू तो वो आपको एक्चुली में बहुत सारे जो रहू जो ग्रह होता है वो क्या होता है रहू जो ग्रह होता है वो ब्रेन होता है दिमाग होता है तो क्या है कि अब आप अपने बारे में सोच विचार करेंगे और अपने पूरी जो लाइफ है अठारा महिनों में आप ये चाहेंगे कि जो भी आपका पास्ट रहा है उस सारे चीजों को हटाते हुए उस पास्ट में जो लोग मैरीड हैं उनकी पत्नियां भी हैं जो मैरीड हैं उनके बच्चे भी हैं तो ये भी इस्थति आ सकती है मेश रासी वालों के साथ कि वो पत्नी से ध्यान लीजिएगा आप यहां पे कि पत्नी से भी और बच्चों से भी कैलकुलेशन करते हुए लोग आपको कहेंगे कि इस बीच में आपका तलाक नहीं आप पत्नी के बारे में ब कुछ भी आपने आज तक किया हुआ है जो आपको आगे करना है इतना आप अपने उपर रिसर्च करेंगे तो जब आप रिसर्च करेंगे तो उसमें सारे इन्वाल होगे इसमें आपकी सबसे पहले पत्नी इन्वाल होगी या जो भी आप मालीजे कि किसी रिलेशन में है त अगर माबाप हैं तो बहुत माबाप की सेवा कर रहा हैं इस समय सब कुछ है लेकिन मेज रासी वाले जो लोग होंगे बारा थारीक के बाद उनके मन में इस तरह आने लगेगा हम इतनी सेवा कर रहे हैं इनकी और हम इसी लिए बस पैदा हुए है जो ये पाज़िटीव जादा अपने बारे में मैं क्या अच्छा है चाहेंगे तो इस दाउरान आपको जो महीने का समय रहेगा इसमें आपके उपर स्वार्थ जो है आपको लोग जो बाहरी आदमी देखेगा वो समझेगा जा तो बढ़ा स्वार्थी आदमी स्वार्थी बन गया लेकिन इस 18 महीने में अगर आप ने अपने उपर कंट्रोल नहीं किया तो चुकि आप बीवी के उपर भी रिसर्च करेंगे पत्नी के उपर भी य है कि यह यह मेरे लिए सुटेविल है कि नहीं है क्या है इसको मतलब continue करना चाहिए नहीं करना चाहिए इग्नोर करना चाहिए किसी तरह से क्रिष्टा बना के रखना चाहिए बच्चों के साथ भी यह करेंगे मतलब यह हैं कि जहां भी इंडिविज्वल तवर पे आप इन्वाल हैं बस अपने बारे में सोचेंगे तो यह जो राहू का परिवर्टन है मुख्यत हम आपको पूरे तत्त की बात में सराशी वालों के लिए सबसे बड़ी चीज है वह यह लेकर आ रहा है और यहां पर एक बात आपको और बता देना बहुत जरूरी है आप लोगों को लगता है कि यह सब बताते हैं आपको तरदर से सब लोग लेकिन इस पीरियड में जो भी व्यक्ति में सराशी का अगर थोड़ा पुद्धिवानी से काम करेगा थोड़ी पुद्धिवानी दिखाएगा चीजों को रिसर्च करते समय जब वह अपने लाइफ पर रिसर्च कर रहा होगा और इस समय वह अपनी लाइफ पर रिसर्च करेगा 18 महीने तक कि किस तरीके से हमने क्या गलतियां किये हैं क्या हमको सही करना चाहिए यह सारा तो अगर कोई आदमी थोड़ा सा पेसेंटली धैर पूर्वक अगर चाहेगा तो यह जो 18 महीने होंगे मेश रासी का अगर कोई व्यक्ति है तो वो अपना जीवन जो है पूरा एक प कर्रे सकता है करे सकता है कि इस दोरान केवल आप पतनी के साथ सथ ही नहीं बच्चों के साथ ली यहां तक कि आपका जो जण्मदाता है जण्मदाता का मतलब इस उसके उपर भी आप रिसर्ट करेंगे हैं अपसे जो भी लोग रिएरेक्ट रिएरेटेडं यहां तक कि आपका एगर कोई बिजनेस का पार्टनर है जो आपके बिजनेस में साथ में है आप उसके ऊपर भी रिसर्च करेंगे गया विर इसके साथ partnership continuous करनी Superintendent च接下來 नहीं करनी चाहिए रखनी चाहिए ना पार्टनेर्ट ढूड़ना चाहिए उस थोड़ा सा ज़्यादा पूझी वाला पार्टनर्व ढूंड़ना चाहिए यह इसा जीमांड कम हो ऐसा partner तो इन सब रिसर्चों का दो तरह का रिजल्ट आएगा अब हम आपको यह तो जोड़ा सा उसको हम आपको साइंटिफिक और जो प्रैक्टिकल एप्रोच होता उसको जोड़ के बता देते हैं समझे जल्दी से तो जब आप इतना रिसर्च करेंगे और डिसीजन आपको लेना है बात मेरी समझ लेज़ेगा जो तिस क्या होती है तो उसमें दो चीजें होंगी दो चीजें होंगी यह एक क्या होगा कि जिन लोगों की कुंडली में दसाएं महादसाएं अच्छी चल रही हैं जो लोग थोड़ा पेसेंटली कूली ठंडे दिमाग से डिसीजन लेंगे तो वो तो सारी चीजों को अपने इस पीरियर में सेटल डाउन कर लेंगे लेकिन जो लोग जिनकी अच्छी नहीं चल रही है या कुछ बुरी बुरा जिनका टाइम चल रहा है उन लोग क्या करेंगे वो जो अपनी रिसर्च करेंगे उसका फ्रस्टेशन जो है फिर वो अ अच्छा समय चल रहा है तो वह देखेगा यहां यार इस पत्नी के वज़ए से बड़ी दिक्कत बाद मेरे जो लाइफ है बड़ी पीछे चलती जा रही है तो वह उसको प्रेम पूर्वा कुस्त मैटर को कहीं सेटल करेगा लेकिन जिनका खराब समय चल रहा है कुंडली मे दूसरे करे जो खराब है माहधसा खराब है अंतरदसा खराब चल वह लोग उसी चीज को रिजल्ट एक ही आ रहा है तो जो रिजल्ट होगा दो तरह होगा जिसकी अच्छी माहधसा चल रही प्रेम पूर्वा कुस्त मैटर को सेटल करेगा या आपका माबाप के साथ, जिससे हम ने बताए, तो उसको लेकिन, जो एक्षन होगा आपका, वो इस प्रकार से होगा, कि आपकी महादसा क्या चल रही है। मेरी बात को आप समझेगा आपकी अंतरदसा क्या चल रही है आपके गोचर में ग्रह क्या इस्थिति है बाकी सब ग्रहों तो अगर वह पाजिटीव है तो रिजल्ट एक ही आ रहा है लेकिन डिसीजन आप दो तरह से लेंगे दूसरा वाला जो व्यक्ति होगा वह ऐसा कर सकत है तो रिजल्ट जो है अलग-अलग होगा लेकिन जो इसका हल होगा वो एक ही होगा तो मेस राशी वालों के लिए बेसिकली यह जो अठारा महीने का पीरियड होगा एक तरीके से अगर आपको हम बताएं तो बहुत अच्छा होगा और अगर उसी चीज को आप समाझ लीजिए कि एक तरीके से आप सोचिए तो गड़ बढ़ भी हो सकता है जिसमें कि आप फ्रस्टेट होके जब आप अपने बारे में सोचेंगे थोड़ा सा वीडियो बढ़ जाता है फिर भी माप गता देते जब अपने बारे में आप सकता है कुछ लोग उस फ्रस्टेशन में कुछ गलत नेड़ भी ले लें कि रही यार यह जीवन नहीं है वेकार है सब एतना सब्किया धरा सब वेकार है थोड़ो तो वह इस केस्ट में बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो कुछ गलत नेड़ लेंगे हमने आपको क्या ब अधे की काम लेकिन वो जो कि करेगा रहू उसका जो होगा रहू का उस पे जो डिसीजन होगा इंडिविज्वाल का वो अलग-अलग होगा वो होगा आपके उसके आधार पे, समय के आधार पे और जिनका अच्छा समय चल रहा होगा, उन लोगों को क्या होगा, जब अपने उपर रिसर्च करेंगे, तो 18 महीने में अपने जीवन में, पैसे से लेके, पत्नी से लेके, बच्चे से लेके, वैवसाय, बिजनेस, हर चीज को अपने वो जो 18 महीने रहेंगे, उनके जीवन में बहुत बड़ा एक तरीके से आप कह सकते हैं, मेसराशी वालों के टर्निंग कॉइंट रहेंगे, हम आपको इसलिए इतनी ये सारी चीजे बता रहे हैं, कि आपको ये पता हो कि होना यही है, सबके साथ, जितने मेसराशी वाल हैं, उ तो आप जो आप डिसीजन लेंगे, तो वो थोड़ा धैर के साथ, बुद्धिमानी के साथ लेंगे, जिससे कि अगर आपका थोड़ा समय कम भी अच्छा हो, मेरी बात आपके दिमाग में रहेगी, तो आपको लगेगा कि नहीं या बताये थे वो तो इसलिए हमको अभी सम समय से लेना चाहिए, बुद्धिमानी से लेना चाहिए, और जियोतिस का में मतलब यह होता, आप लोग मेरा वीडियो देख रहे तो उसका आपको फायदा भी होना चाहिए, तो मित्रों, यह जो हम आपको वतारे, इस हिसाब से आप लोग करिएगा, बाकी, आप लोगों क फिल हाल के लिए इतना ही, पुना किसी नए वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए आगया दीजिए, नमस्कार.